नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप, आसा करता हूँ, आप सब कुसर्थ पूर्वक होंगे, जय सत्गुरु स्री माली जी की जय, जय सत्गुरु स्री नाथी राम वाली में की की जय, जय सम्शान काली, मैं भगत अनरेश कुमार पंचाल, अपने महा काली चैनल में आप सभी मैं भगत अनरेश कुमार पंचाल आज आप सब भायों के लिए एक बाबा काल भैरो को बुलाने का काला भैरो की साधना का एक सावर मंतर लेकर रहा हूं यह साधना पूरी 41 दिन की साधना है इस साधना को बिना गुरू के ना करे अपने गुरू की जाज़त से करे अपने गुरू के आशिरवास से करे और अपने गुरू की कहने पर करे अगर आप बिना गुरू के करोगे तो अपनी हानी और लाप के आप श्वयम जम्यवार बनो इसमें मेरी और मेरे चनली की कोई जुम्मेवारी नहीं होगे। अब अंतर सुनें मैं बड़े अराम राम से आपको पढ़के सुनाँगा। गुरु का आदेश, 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 यहां मंतर है दोस्तों। इस मंतर में आपको काले हकीक की माला लेनी है। काले ही वस्तर होने चाहिए, काला आसन होना चाहिए। आपने क्या करना है काल भहरोजी के नाम से ग्यारा बुंदी के लटू, एक नारियल, काला कपड़ा लपेट के, एक देशी का पववा, एक मिठा पान, ग्यारा गलाब जो फूल, ग्यारा लोंग, ग्यारा इलैची, यह आपने काल भहरोजी के मंदर में चड़ाना है। इसी अमश्या की रातरी को, या मालो सनीवार को, या एहतवार को इस साधना को पुरू शुरू कर सकते हो, पहले अपना आसन जाप, गुरु मंतर, रक्सा मंतर, सुरक्सा गेरा यह करे, फिर उसके बाद आप अपने गुरू की जाज़त से, आप इस मंतर की कम से कम पांच म की जानकारी चाहिए, ता मुझे संपर करके आप इस साधना की जानकारी ले सकते हो, ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, और एक नई वीडियो के साथ, जै महाकाली, जै सिंशानकाली.